तो आज चलिए बनाते हैं कुछ छली सा मतलब धेर सारे सब्जी के साथ तो एक फेमस जिसमें डाल भी नहीं बनाना पड़े और सब्जी भी नहीं तो येस दिस डालमा तो जो भी डाल लेक मूंग डाल आप यूज कर सकते हैं या फिर जो भी आपका फेवरेट डाल तो मैं इ तो अभी इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे उसके बाद जो भी सब कुछ सब्जी है उसको एड़ कर लेंगे जैसे की काव पीज हुआ कावपीज बनानाज ये रीच गौड ये फिर बॉटल गौड कैरेट्स ब्रिंजल देन अद्रग लेसून और प्याज टमाटर और ये खूब सारा बॉटल गौड परवल आलू तो अफकोर्स आलो के बिना ये दालमा इनकंप्लीट है आलो बैंगन और टमाटर इसकंपलसर टमाटर और ये भी मूग करदेंगे पानी बस्तेस में तौहरा नंमके साथ उसको अच्छे से बॉईल करेगे गे पवादृ और ऐससे बाइलीजेश,ख्लत और दीयो months, आपय,च्छे बस्त चूपी बनाना और और विजितorum भ़प बहर भर के आप एड़ कर दीजिये, हल्दी हल्दी सा, बज, that is very healthy, do try it, रोटी के साथ, बहुत सुपर डुपर डिलिशियोस, and healthy डालमा, and रोटी, enjoy करिये, guys, अब इसको बॉइल होने में टाइम लगेगा, and उसके बाद हम लोग, आप अगर चाहते हो, तड़का दाल सकते हो, घी में थोड़ा सा जीरा, और थोड़ा सा तेज पत्ता, एंकडी पत्ता, और मिर्च के साथ, या तो फिर सिंपली आप बॉइल हल्दी खाना जाते हैं, तो तो रोटी के साथ, आप गरम गरम दालमा उसकर लीजिए, और तड़का अगर आप चाहते हो, तो देखी गाइस, तड़के में जीरा, घी में जीरा, तेज पत्ता, कडी पत्ता, थोड़ा सा मिर्च लेके, मैं जो भी बॉइल हुआ था, उसको एड़ कर दी हूँ, तड़क लगा दी हूँ, तो गरम गरम दालमा और रोटी एंजॉय करिए, सबस्क्राइमे चैनल, बाई गाइस,